नमस्कार, आप देख रहे हैं News4Nation और मैं हूं प्रियदर्शन। सियासत में वैसे जो कोई भी राजनीति करता है वह केवल सियासतदान होता है, लेकिन सियासतदान कभी-कभी अपनी सियासत को आगे बढ़ाने के लिए अपनी घर की बेटियों पर, घर की महिलाओं पर बड़ी जिम्मेदारी देते हैं। और कुछ वैसा ही इस बार लोकसभा चुनाव में भी देखने को मिल रहा है, जबकि रसोई से निकल करके अब महिलाएं Bihar की राजनीति में इस कदर आगे बढ़ी हैं कि वह अपने परिवार की सियासी विरासत को बड़े जोर शोर से आगे बढ़ा रहे हैं। यानी कि आप कह सकते हैं कि Bihar में इन दिनों कई लोकसभा सीटों पर महिलाओं की दादागिरी चल रही है और बड़े-बड़े दिग्गज राजनेता भी इन महिलाओं से सीधी चुनौती पाने के बाद काफी परेशान दिख रहे हैं। तो हम आपको इस बार के लोकसभा चुनाव में कहां-कहां महिला प्रत्याशियों की दादागिरी चल रही है, अगर उस पर गौर करें तो सबसे पहले हम आपको बताते हैं कि यह सबसे जो चर्चित सीटों में एक है वह है सारण लोकसभा सीट। दरअसल सारण लोकसभा सीट से इस बार राष्ट्रीय जनता दल ने rohiniacharya को उम्मीदवार बनाया है। और rohiniacharya कौन? तो rohiniacharya हैं Lalu Yadav की बेटी और सिंगापुर में रहती हैं। पिछले वर्ष ही जब उन्होंने Lalu Yadav के बीमार होने के बाद उन्हें किडनी दान की, तो उसके बाद rohiniacharya जोर शोर से सुर्खियों में आई और उसके बाद तो rohiniacharya लगातार अपने अलग-अलग जो विपक्षी दलों के ऊपर, प्रतिद्वंदी राजनीतिज्ञों के ऊपर उनके कटाक्ष होते हैं, उसे लेकर के अक्सर चर्चा बटोरती रही। और अब वह सारण लोकसभा सीट से लोकसभा का चुनाव लड़ रही हैं और वहां भारतीय जनता पार्टी के राजीव प्रताप रूडी से उनका सीधा मुकाबला है। तो एक कड़े मुकाबले में इस बार राजीव प्रताप रूडी को सीधी चुनौती Lalu Yadav की लाडली बेटी rohiniacharya से मिल रहा है। लेकिन यह महिलाओं में केवल एकमात्र rohiniacharya का ही नाम शामिल नहीं है, बल्कि rohiniacharya के साथ-साथ Lalu Yadav ने तो इस बार अपनी दो-दो बेटियों को चुनाव मैदान में उतारा है और उनकी एक और लाडली बेटी है मीसा भारती। दरअसल मीसा भारती मौजूदा समय में राज्यसभा की सदस्य हैं और इसके पहले भी वह लोकसभा का चुनाव लड़ चुकी हैं, लेकिन पाटलिपुत्र संसदीय सीट से लोकसभा का चुनाव लड़ने के बाद भी मीसा भारती को कभी सफलता हाथ नहीं लगी। एक समय में Lalu Yadav के जो काफी खास हुआ करते थे रामकृपाल यादव, वही रामकृपाल यादव भारतीय जनता पार्टी से लगातार वर्ष 2014 से पाटलिपुत्र संसदीय क्षेत्र में चुनाव लड़ रहे हैं और मीसा भारती को चुनाव दर चुनाव वह चुनाव हराते रहे हैं। एक बार फिर से मीसा भारती चुनाव मैदान में उतरी हैं और इस बार काफी कड़ा मुकाबला, कड़ी चुनौती देने का वह बड़ा दावा लोकसभा चुनाव के प्रचार के दौरान कर रही हैं।
कि इस बार तो पाटलिपुत्र में राष्ट्रीय जनता दल का लालटेन जलाने में मीसा भारती सफल होगी। तो महिला उम्मीदवारों में अगर हम लालू परिवार से अलग चलें कि और कौन-कौन से वे सियासतदान हैं जो इस बार के चुनाव में अपने परिवार की सियासी राजनीति को आगे बढ़ा रही हैं, तो उन महिलाओं में अगर हम देखें तो एक और बड़ा नाम आता है जिसमें बाहुबलियों के परिवार से आने वाली महिलाओं का नाम है। तो ऐसे में हम आपको बता रहे हैं शिवहर संसदीय सीट को लेकर। शिवहर संसदीय सीट से इस बार लवली आनंद उम्मीदवार हैं। एनडीए ने उन्हें प्रत्याशी बनाया है। जदयू के टिकट पर लवली आनंद चुनाव मैदान में उतरी हैं, लेकिन लवली आनंद की पहचान केवल लवली आनंद के रूप में नहीं है, बल्कि लवली आनंद की असली पहचान तो बाहुबली आनंद मोहन की पत्नी के रूप में है। पहले भी लोकसभा का चुनाव जीत चुकी हैं लवली आनंद, उनके पति भी जीत चुके हैं और यहाँ तक कि आनंद मोहन पर वर्ष उन्नीस सौ चौरानवे में गोपालगंज के तत्कालीन डीएम जी कृष्णैया की हत्या का आरोप लगा था। बाद में दोष भी सिद्ध हुआ और उन्हें जेल में रहना पड़ा। आनंद मोहन देश के पहले ऐसे सांसद थे जिनके ऊपर दोष सिद्धि के बाद अदालत ने उन्हें फांसी की सजा सुनाई। बाद में अदालत ने ही उनकी सजा को उम्र कैद में तब्दील कर दिया और पिछले बरस ही Bihar में जब कानूनों में कुछ बदलाव हुआ तो करीब 16 साल जेल में रहने के बाद आनंद मोहन जेल से बाहर आए और अब उनकी पत्नी लवली आनंद शिवहर संसदीय सीट से चुनाव लड़ रही हैं। लेकिन शिवहर का मुकाबला इस बार इतना रोचक है कि लवली आनंद के मुकाबले में भी वहां एक अन्य महिला प्रत्याशी हैं और यह महिला प्रत्याशी हैं रितु जायसवाल, जो राष्ट्रीय जनता दल के टिकट पर चुनाव लड़ रही हैं। रितु जायसवाल एक समाज सेवी के तौर पर अपनी छवि रखती हैं। रितु जायसवाल देश में उन मुखिया के तौर पर भी प्रचलित हुई थी जिनके काम की जोरदार तरीके से तारीफ हुई थी। दरअसल जो रितु जायसवाल हैं, रितु जायसवाल पहले मुखिया हुई थी और मुखिया रहने के दौरान उन्होंने अपने क्षेत्र में जो काम किया था इसे लेकर के उनकी राष्ट्रीय सुर्खियां आई थी, वो काफ़ी बड़े स्तर पर सम्मानित की गई थी। और वर्ष उन्नीस सौ पचानवे बैच के एक नौकरशाह अरुण कुमार से शादी करने वाली रितु इस बार शिवहर में अनुभवी लवली आनंद के सामने आमने सामने के मुकाबले में है। तो शिवहर का मुकाबला दो महिलाओं के बीच की सीधी लड़ाई बना हुआ है। और शिवहर के बाद अगर हम बात करें सीवान की, तो सीवान में इस बार सीवान के साहब कहे जाने वाले दिवंगत मोहम्मद शहाबुद्दीन की पत्नी हिना शहाब को लेकर के चर्चा में बना हुआ है सीवान। दरअसल अगर आप याद करें तो सीवान की पहचान एक लंबे अरसे तक मोहम्मद शहाबुद्दीन से रही। वही मोहम्मद शहाबुद्दीन जो बाहुबली रहे और बाहुबली रहने के साथ साथ एक दौर में Lalu Yadav के बेहद खास भी माने गए, लेकिन बाद में उनके ऊपर कई प्रकार के आपराधिक आरोप लगे, वो जेल गए, सजा भी हुई और इसी दौरान उनकी जेल में ही मौत हो गई। जेल में मौत होने के बाद कहा गया कि शहाबुद्दीन और लालू परिवार के रिश्ते काफ़ी तल जो कहें कि उनमें खटास पड़ गई, दरारें आई।
और अब सीवान में शहाबुद्दीन की पत्नी हिना शहाब निर्दलीय ही लोकसभा चुनाव लड़ने की लेकर के पूरी तरीके से तैयार हैं और हिना शहाब इस बार एक बड़ा उलटफेर करने का दावा कर रही हैं। तो सीवान में इस बार शहाबुद्दीन की पत्नी हिना शहाब का सिक्का चलता है या नहीं चलता है, यह तो अलग बात है, लेकिन बाहुबली शहाबुद्दीन की पत्नी हिना शहाब इस बार सीवान में काफ़ी जोर शोर से चुनावी रण में उतरी हुई हैं। और सीवान के बाद अगर हम एक और बाहुबली की पत्नी की बात करें तो हम आते हैं मुंगेर संसदीय क्षेत्र में। संसदीय सीट पर जनता दल यूनाइटेड के पूर्व राष्ट्रीय अध्यक्ष और Bihar के मुख्यमंत्री नीतीश कुमार के बेहद खास माने जाने वाले ललन सिंह प्रत्याशी हैं। वर्ष 2009 से लगातार वे मुंगेर से चुनाव लड़ चुके रहे हैं, जीत भी रहे हैं और इन सबके बीच इस बार ललन सिंह के मुकाबले में उतरी है अशोक महतो की पत्नी कुमारी अनीता। यहाँ आपको यह बता दें कि अशोक महतो की पत्नी कुमारी अनीता कौन है, तो अशोक महतो खुद भी एक बाहुबली हैं। उनके पर कई प्रकार के गंभीर आरोप लगे, यहाँ तक कि सांसद राजो सिंह हत्याकांड में उनका नाम आया, जेल ब्रेक कांड में उनका नाम आया और इतना ही नहीं, उन पर कई प्रकार के अन्य जातीय नरसंहारों को भी करने का आरोप लगा। और इन सबके बीच करीब सत्रह साल जेल में रहने के बाद अब जब अशोक महतो जेल से बाहर आए हैं तो जेल से बाहर आने के बाद अशोक महतो ने 60 साल की उम्र में कुमारी अनीता से शादी की और अब कुमारी अनीता राष्ट्रीय जनता दल से मुंगेर में चुनावी मैदान में उतरी हुई हैं। यानी कि बाहुबली की पत्नी के तौर पर अब कुमारी अनीता मुंगेर में ललन सिंह के खिलाफ मुकाबले में जमखम दिखा रही है। और मुंगेर के बाद अगर हम पूर्णिया चलें तो पूर्णिया की सीट भी इसी प्रकार से इस बार एक रोचक मुकाबले के केंद्र में बनी हुई है और पूर्णिया सीट पर भी एक बाहुबली की पत्नी ही चुनाव मैदान में राजद से उम्मीदवार है। उनका नाम है बीमा भारती। बीमा भारती पहले रुपौली से जनता दल यूनाइटेड की विधायक हुआ करती थी, लेकिन उसके बाद उन्होंने पिछले दिनों ही अपनी जो विधानसभा की सदस्यता है उसके इस्तीफा दे दिया और राष्ट्रीय जनता दल में शामिल हो गया, हो गई। और अब बीमा भारती राजद की उम्मीदवार के तौर पर पूर्णिया में चुनाव मैदान में है। चुनाव मैदान में बीमा भारती के उतरने से वहां मुकाबला काफी रोचक बना हुआ है। एक और यहाँ से जो जनता दल यूनाइटेड के मौजूदा सांसद हैं संतोष कुशवाहा, वह उम्मीदवार हैं, तो दूसरी ओर निर्दलीय प्रत्याशी के तौर पर पप्पू यादव चुनाव मैदान में हैं। पप्पू यादव की पहचान भी एक बाहुबली की रही है, उन पर भी कई किस्म के आरोप लगे और वही पप्पू यादव इस बार निर्दलीय चुनाव मैदान में उतर करके बीमा भारती की मुश्किलें बढ़ाए हुए हैं, संतोष कुशवाहा की मुश्किलें बढ़ाए हुए हैं। लेकिन बीमा भारती की पहचान केवल एक राजनेता के तौर पे नहीं है, बल्कि उनके भी पति अवधेश मंडल एक बाहुबली किस्म के नेता हैं, कुख्यात अपराधी माने जाते हैं, कई किस्म के उन पर आरोप लगे, जेल में भी गए, अभी भी जेल में हैं। और यहाँ तक कि बीमा भारती भी पिछले जब से विधायक बनी तब से लगातार अलग-अलग नकारात्मक वजहों से सुर्खियों में रही।
और अब लोकसभा चुनाव में पूर्णिया में वह वहाँ के जो दिग्गज राजनेता माने जाते हैं पप्पू यादव और संतोष कुशवाहा, उन दोनों से आमने सामने के मुकाबले में बीमा भारती चुनाव मैदान में है। तो बीमा भारती भी अब एक तरीके से कहें तो अपने पति की जो विरासत है, सियासी विरासत, उसे आगे बढ़ाने में लगी हुई हैं। लेकिन इन सबके अतिरिक्त अगर हम बात करें कुछ अन्य सियासी जो और महिलाएं हैं जो इस बार चुनाव मैदान में हैं, तो उसमें एक सीट है महाराजगंज की। महाराजगंज सीट इस बार काफ़ी सुर्खियों में है, क्योंकि महाराजगंज से Bihar के सबसे अमीर एमएलसी में एक सच्चिदानंद राय की पत्नी इंदू राय लोकसभा चुनाव लड़ने को तैयार हैं। दरअसल महाराजगंज सीट से मौजूदा समय में भारतीय जनता पार्टी के जनार्दन प्रसाद सिग्रीवाल लोकसभा के सांसद थे। वर्ष 2014 और 2019 दोनों बार उन्होंने चुनाव जीता और 2024 में भी भारतीय जनता पार्टी ने सिग्रीवाल को उम्मीदवार बनाया है। लेकिन उनके मुकाबले जो सच्चिदानंद राय की पत्नी इंदू राय को लाने की बात हो रही है, सच्चिदानंद राय ने पिछले दिनों ही बाकायदा प्रेस कॉन्फ्रेंस करके यह घोषणा की कि महाराजगंज से चुनाव लड़ने को लेकर वह पूरी तरीके से तैयार हैं, लेकिन चुनाव उनकी पत्नी इंदू राय लड़ेगी। और सच्चिदानंद राय जो वर्ष 2015 में भाजपा के टिकट पर ही एमएलसी बने थे, बाद में वर्ष 2022 में उन्होंने निर्दलीय प्रत्याशी के तौर पर एमएलसी का चुनाव जीता। और इतना ही नहीं, प्रशांत किशोर के जनसुराज से जुड़े हुए अफाक अहमद को भी उन्होंने एमएलसी चुनाव में बड़ी जीत दिलाने में अहम रणनीतिकार की भूमिका निभाई। तो इन सब के बाद अब सच्चिदानंद राय अपनी पत्नी इंदू राय के लिए सियासी बिसात बिछा रहे हैं और उसमें जनार्दन प्रसाद सिग्रीवाल को से दो दो हाथ करने को तैयार हैं। माना जा रहा है कि जो इंदू राय हैं वह कांग्रेस उम्मीदवार के तौर पर महाराजगंज संसदीय सीट से चुनाव मैदान में उतरेंगी। इसके लिए सच्चिदानंद राय की कांग्रेस के शीर्ष नेतृत्व से बात होने भी की भी खबर है। हालांकि बातें ऐसी भी हैं कि अगर किसी वजह से सच्चिदानंद राय की पत्नी इंदू राय को वहां से टिकट देने में कांग्रेस आनाकानी करती है तो निर्दलीय ही चुनाव मैदान में उतर करके एक बार फिर से सच्चिदानंद राय वही जलवा महाराजगंज में दिखा सकते हैं जैसा उन्होंने दो बार एमएलसी के चुनाव में पहले अपने लिए और फिर अफाक अहमद के लिए एमएलसी के चुनाव में दिखाया है। Bihar की सियासत में इस बार rohiniacharya, मीसा भारती, रितु जायसवाल, लवली आनंद, बीमा भारती, कुमारी अनीता, इंदू राय जैसे कई जो महिल, दिग्गज महिलाएं हैं वह सियासत की महिला के मैदान में इस बार महिलाओं की दादागिरी दिखा रही हैं। अब देखना महत्वपूर्ण होगा कि Bihar की ये तमाम हॉट सीट जहां पर महिलाओं के चुनाव मैदान में उतरने से एक तरीके से कहें तो उनके जो वंशवादी, परिवारवादी, बाहुबलवादी, समाज सेवी की छवि वाले या फिर सियासतदानों से जुड़े हुए जो लोग हैं, उन सब की सियासी विरासत अब जो महिलाओं के कंधों पर है उसे आगे बढ़ाने में इन लोगों को जनता कितना भरोसा देती है, जनता का कितना विश्वास जीतती है, यह बेहद महत्वपूर्ण होगा। हम आपको तमाम अपडेट्स बताएंगे। बने रहें News4Nation के साथ।